स्वाध्या यह परम्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म प्रभाशंकर पटनी रजित उगाडी राख जो बारी आरजनानो अभ्यास कराविश तो विद्यार्से मित्रो अहिया उगाडी राख जो बारी कवी तानो अभ्यास करता पुर्वे कवी परिचे जुहिए तो विचक्षन राज अमलदार साधु पूरुष प्रभाशंकर पटनी नो जन्म पंदर चार अधारसो वासठ मां मोर्बी मुकामे प्रश्णोरा नागर ज्ञातीमा थोयो हतो तेमनी मातानू नाम मोती बाई अने पीतानू नाम दलपत्राम हतो तेवो विद्यार्थी कालतीज तेजस्वी हता तेमनो अभ्यास मेट्रिक सुधीनो हतो एक सामान्य शिक्षक तरीकेनी नोकरी थी कारकेदीनो तेमने प्रारंब कर्यो हतो जियां ब मित्रो साथे भावनगर ना महराजा भावसी जी ने मढया ते समय तेवो विद्यार्थी हता प्रभाशंकर ने भावसी जी ना ट्युटर तरीके नी जवाबदारी सौफवामा आवी हती ते समय भावनगर राज्य ना दिवान विठल दास महता हता 1903 मा विठल दास नी तबियत बगडी दिवान तरीके नी जवाबदारी प्रभाशंकर ने सौफवामा आवी 1903 थी 1938 सुधी भावनगर राज्य ना दिवान पदे तेवो रह्या तथा तेमने एड्मिनिस्ट्रेटर ना पदने पन शोभाव्यो हतु खेडु तोनी स्थिती सुधार्वा तेवो पोताना थी बन्तु वधुज करी छुटता जुनागड वगेरे देशी राज्य उप्रांध सरकारी इलाका ओये पन भावनगर नो दाकलो लई ते दिशामा प्रयत्नो करेला हिंदुस्तान ना देशी राज्याओना मानिवनता सलाकार उप्रांध ब्रिटिश सल्टलन नो विश्वा समेडवी इंडिया काउंसिल मा तेमने सान भोगव्यो हतु ए बदल अंग्रेज सरकार तरफ थी तेमने सरनो खिताब अपायो तेमनो भावनगर प्रत्यनो प्रेम अने महाराज्या भावसी जी प्रत्यनी बक्ती अनन्य हती उच्य अमलदार होवा छता तेमनो जीवन खुबज सादगी भर्यो हतु आकर्षक बुद्धी प्रतिभा तथा कार्य शक्ती धरावनार सर प्रभाशंकर पत्यनी अजादीनी लड़त वक्ते गांधी जीना अंगत मित्रबनी कार्य कर्यो हतु निस्प्रुही प्रभाशंकर पत्यनी जरुरियात मन्त लोको ने छुटे हाथे सहाई करता एकोई थी अजाणियू नहदू सवरास्टना जेजे दिवान सारा दिवानो थाया तेमा श्री पत्यनीनु नाम शीर मोर छे चोतेर वर्ष्णी उम्मरे सोड बे उग्णिसू आडत्रीस ना रोज हरीपुरा कॉंग्रेस सम्मेलन मा जता ट्रेन मा तेमनु अवसान थयू त्या सुधी तेवो भावनगर राज्यने औने राज्वीने समर्पित रहा हता भावनगर मा थोडो समय पन रहा होई औने वहिवट माटे सर प्रभाशंकर पत्णीने मान्ती याद न करे तेवू न बने तेमनु आ वाक्यतो तक्या कलामनी जेम वपराय छे के अहीं पाहेरवेशनी नहीं पन गुणनी पूजा थाई छे तेव गांदेजीना परम मित्र हता गांदेजी साथेना तेमना पत्र व्यवारोनू पुस्तक पन प्रगट थोयू छे प्रभाशंकर पतनिये प्रेरक काव्यो घणा बधा लख्या छे आ काव्यो नू पुस्तक मित्र शिर्षक्त नामे प्रगट थोयू छे तो विद्यार्थे मित्रो हवे आपने आ रजना कृतीनो विस्त्रूत अभ्यास करी तेनी विस्त्रूत समझूती मेडव्ये तो दुखी के दर्दी के कोई भुलेला मार्ग ने विसामू आपवा घर नी उघाडी राख जो बारी प्रथम बंग्ती माज कवी दुखी, दर्दी के कोई मार्ग भुलेला ने विसामू आपवा नी वाद करे चे विसामू आपवा जरूरी चे, घर नी उघाडी बारी घर ने अहीं जीवन ना प्रतीक तरीके लईये तो आपणू अस्तित्व अन्यने माटे विसामू बने ते जरूरी चे घर तो भोतिक सुख सगवडो वाडू माल खुचे पन तेमा च्यारे आपणा मानवीय भाव भडे त्यारे घर तीर्थ बनी जाये चे आपणू घर राहदारी नो दुखी के दर्दी नो विसामू बने एवी कवीनी भावना सहज रिते व्यक्त थाई चे बिजी पंग्तीमा कवी कहे चे के गरीबनी दाद सामभडवा अवरना दुखने दलवा तमारा करण नेत्रो नी उगाडी राख जो बारी कवी पासे दुखी दर्दी गरीब जेवा प्रजलीत शब्दो छे कवीना रदै भाव शुद्ध चे गरीब दर्दी के दुखी माटे कोई अन्य समानार्थी नो उप्योग करी तेमने कवीता अगरी नथी बनावी भाशाना सौंदर्य करता भावनु सौंदर्य आ कवीताने गरीमा आपे चे कवी आपणने विशेश जणावे चे के गरीबनी दाद सांभडवा के अन्यना दुखोने सांभड़ीने तेनु विवरण करवा तमारे तमारा करण नेत्रो नी बारी पन उघाडी राखवानी छे कानने साबदा राखवाना चे गरीबना रदैनी वाद, व्यथानी वाद, सांभडवा आपने कान खुल्ला राखवा जुईये गरीबनी दाद, फरियाद, रजुवात सांभडवा करण नेत्रो नी उघाडी राखजो बारी एम कही ने कवी आख अने कान खुल्ला राखवानु कहे छे तो कवी आगलनी पंग्तीमा कहे छे के प्रणैनो वाईरो वावा कुछन्दी दुष्ट वा जावा तमारा शुद्ध रदयो नी उघाडी राखजो बारी अहीं कवी कहे छे के प्रेम जीवननु सर्वज्य मुल्य छे रदय प्रेम थी सभर होई ते व्यक्ती करूणाने सहज रीते पामे छे कुछन्द ना कारणे रदय दुष्ट वाईराओ थी भरायलू होई तो प्रणई भाव थी रदय ने भरी देवा पण बारी उघाडी राखवानी छे आपनु रदय प्रेमनु प्रवेश द्वार छे प्रेमनो पवन वाई ते माटे अहीं कुछन्दे चडीने जीवनमा कोई दुष्ट वाईरो गर करी चाई तो तेने जवा देवा माटे तमारा शुद्धर दय नी बारी उघाडी राखवानू सुचन एतले बंधिहार पणा माथी मुक्ती अने सहुना माटे आउकारनी भावना मनुष्ट सामाजिक प्राणी छे आपना जीवन साथे अनेक लोको जोडायला होई छे सहुनो सहकार आपना जीवनने सफळ अने सार्थक बनावेश्चे जीवनना दरेक तबक्के अनेक सबंधो अने स्थडो आपना माटे विसामो बनेश्चे आपने पन त्यारे जीवन ना कोई तबक्के, कोई ना माटे विसामो बनी शक्ये, त्यारे आपना घर ना द्वार अने रदै द्वार खुल्ला राखवा जुईए आगणनी पंक्तीमा कवी कहेचे, के थयला दुष्ट कर्मो ना छुटा जन्जीर थी थावा, जरा सतकर्मनी नानी उघाडी राखजो बारी अन्तीम पंक्तीमा कवी कहेचे, के आजीवन जानता अजानता दुष्ट कर्मो थया होई, तो टे कर्मो ना बंधन थी मुक्त थावू जरूरी चे कर्म दोश थी जन्जीरो थी मुक्त थावेलो मानसज साजी शान्ती पामी शक्येचे असर्व कर्म दोश के दोश कर्म थी मुक्त थवा माटे सतकर्म जरूरी चे सतकार्य आपनने दुष्कर्मो ना बंधनो थी मुक्ती अपावे चे अ सतकर्मनी कविता दिन दुखी ने विशामू अफवाना बोध थी शुरू करी दुषकर्मोना पाप माथी मुक्ती अफवा सुधीनो राह चीन्देश चे सतकर्मोनी नानी बारी उघाडी राख जो एम कही कवी कहे चे दरेक मनुष्यने दुषकर्मोनी जन्जी रोथी छुटवानू सात्विक मार्ग सुचिवे चे आ कवीता सतकर्म करवानी कवीता चे कुल आठ पंक्तीनी कवीता मा रूज बरूज ना जीवन मा मानसी केवू वर्तन करवू जुईये तेनी विननती कहो के अपिल आ कवीता मा करवामा आवी चे कवी कहे चे के कोई दुखी के दर्दी के मार्ग भूलेलो पथिक आपना आगणे आवी चड़े तो आपनु घर तेना माटे खुल्लू होवू जुईये आम अपना चारे वेदिना सार जीवी चार पंगतीनी कवीतावांची समझी पूताना जीवन मा उतारिये चारे बारियो खोलिये तो पची जाजू कई करवानू रहतु नथी प्रभु करनी, करणनेत्रोनी, शुद्ध रदयोनी, अने सतकर्मनी बारी उघाडी राखवानी शक्ती आपो तीवी प्रार्थना कवी करे छे तो विद्यार्थी मित्रो आ कवीता रजनाना अभिहास बाद तमे तमारी प्रगती चकास प्रश्ण एक छे, कवी कोना माटे घरनी बारी उघाडी राखवानू सुच्वेचे बीजो प्रश्ण, कोईना दुखने टालवा आपने शुँ करी शक्तीए त्रिजो प्रश्ण, कुछन्द थी रदैमा भरायला दूस्ट पवनने जवादेवा मालाची शुँ करवू जुईए प्रश्ण चार, दुषकर्मना बंधन थी छुटवा मनुषे शुँ करवू जुईए तो विद्यार्सी मित्रो अहिया आपने एकम जार नो अभ्यास कर्यो तो हवे पची फरी पाचा कोई नवा एकम साथे मली शुब। आप खुब प्रगती करो एवी शुब कामना आप सवनो खुब-खुब आभार।